हेलो माई स्टुडेंट्स आज मैं आप लोगों को रेगलर हेक्सागॉन कैसे बनाते हैं वो स्टेप के साथ बताने जा रहा हूं आप लोग पूरा वीडियो ध्याम से देखेंगे तो आप बहुत ही आसानी सी से सीख जाएंगे कि आपका परला स्टेप हो तेक रेडियास एक्वल्टू दा गिबेन लेंद्ध और अप डिसाइड और रेगलर हैक्सागॉन पने लेट दा गिवेन अट्वी संटी। 6 सेंटी मीटर हैं तो मैं मानल लेता हूं कि छे सेंटी मीटर वाले हीक्सागोन को बर्डोर कर ना है स्केल पर मैंने 6 सेंटीमेटर ले लिया है सेकेंड स्टेप टेक एक सेंटर मान लेते हैं एक सेंटर मैंने आप ले लिया एंडो दो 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 करें एक point लिजिए, कहीं भी Starting from that point आपने जो पहले एक point लिया circle के circumference पे and with the given arc arc आपका वो है जो जिससे आपने circle डो गिया था ये और the side of the hexagon यही आपका hexagon का side भी हो जाएगा six centimeter तो अब इस arc से इस एक circle पे six point कट करें तो यह six point मैंने ले लिया erase the circle if you do not want to show it in the final construction यदि आप final construction में circle को नहीं दिखाना चाहते हैं तो आप इसे erase कर दें लेकिन erase करने से पहले इस point को थोड़ा डार कर दें compass के needle से compass के इस point से इसे थोड़ डार कर देंगे दवा कर तो आप circle को ध्यान से मिटा दें तो मैंने इपना circle मिटा दिया है अब आप लोग ध्यान से देखिए इस सारे points दिख रहे हैं now join the points to the center इस point को center से draw करेंगे and to each other और आपस में भी इसे join कर देना है अधि आप आपस center से नहीं जोइन करना चाहते हैं तो सिर्फ आपस में join कर दें आपका hexagon बनकर तैयार हो जाएगा आपसया कि अब इसका नाम रख दें ए बी शी डी ए एफ तो आपका एकसागोन बनकर तयार है ए बी शी डी ए एफ यदि आप इसे से जॉइन करके दिखाना चाहते हैं तो वो भी आप दिखा सकते हैं तो आप सेंटर से जॉइन कर दें सारे पॉइंट्स को तो यह आपका एकसागोन बनकर त्यार हो गया अधि हमारा वीडियो आपको आप लोगों को पसंद आए तो आप ज़रूर से सब्सक्राइब करें धन्यवाद अन्यवाद